इस वीडियो में हम जानेंगे कि MetaForce में ID Registration के से किये जाते हैं और फिर MetaForce का पहला प्रोजेक्ट Force Classic के Levels Buy के से किये जाते हैं यह स्क्रीन पे अब देख सकते हैं एक Trust Wallet के Wallet Balance 75 DAI और 8 Matic तीन Level पर्सेस करके हम दिखाएंगे सबसे पहले जिनके लिंक से अब जूरना चाहते हैं उनके लिंक को कोपी कर दीजिए अब Trust Wallet में यह नीचे Deps में क्लिक करना है आपको अब उपर यहाँ पर सर्ज बर में इस लिंक को पेस्ट कर देना है और फिर सर्ज बर में ही टाच करके यह Keypad को On कर लेना है और Keypad में यहाँ से Done कर देना है अब यह आपके सामने Metaphors के Page Open हो गया यह Appline ID यहाँ Appline के Direct Referral का Number अब यहाँ पर Sign Up Now पे क्लिक कर देना है और फिर यहाँ पर Wallet सिलेट करना है मैं Trust Wallet को सिलेट कर दिया अब आपके सामने आएंगे Smart Contact Call Page नीचे यहाँ पर Approve कर देना है अब यह आपके सामने आगया Successfully Registered ID Registered हो चुके है यह है आपके ID और यह है आपके Link यहाँ से आप Link कोपी करके किसी के साथ भी Share कर सकते है अब स्क्रॉल करके नीचे देखिए Classic के Table Levels Buy करने के लिए यहाँ पर Preview पर क्लिक कर देना है अब आपके सामने यह Classic का पहला Level 5 Dye से Activate करने का Option आ गया Activate पर क्लिक कर देना है और फिर Next Page में Proceed पर क्लिक कर देना है अब आपके सामने यह पे जाएंगे Approve Die Confirm कर देना है यह आपके सामने Activation का Process चल रहा है अब इस Page में फिर से Approve कर देना है प्लीज वेड़ दा Operation इस Process यह Level 1 एक्टिब हो गए अब आपके सामने Level 2 का Activate का Option आ जाएंगे जो की है 10 Dye क्या Activate पे क्लिक कर देना है Next Proceed पे क्लिक कर देना है और Next Approve Die Confirm कर देना है Next Page Smart Contact Call यहाँ पर आपको Approve कर देना है 2-3 Second Process में लगेंगे और फिर Level 2 बाई हो जाएंगे और फिर आपके सामने Level 3 Activate का Option आ जाएंगे Activate पे क्लिक कर देना है Then Proceed 1-2 Second में ही Polygon Die Balance चेक करके Next Page Approve Die Confirm कर देना है Operation Process Matic Approve कर देना है 2-3 Second Process और फिर Level 3 भी बाई हो जाएंगे बहुत ही Simple Process अब यहाँ पर उपर 3 Line पे क्लिक करके Home Page पे आ सकते है जहाँ पर आपके ID Link है और फिर अब यहाँ पर Classic Table में आप देख सकते है 3 Slot Process हो चुके है Preview पे क्लिक करके अगर Highest Level जो की है यहाँ पर 3 Level वहाँ पर क्लिक कर देते है तो आप यहाँ पर Auto Upgrade का Option देख सकते है यहाँ से आप चाहे तो Off भी कर सकते हो तो यह है ID Activation के Process बहुत ही Simple है हर कोई कर सकते है